जय हिंद बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि Indian army में जो अब क्लर्क का एग्ज़ाम होने जा रहा है, इस क्लर्क के एग्ज़ाम में कुछ नए परिवर्तन हुए हैं, कुछ नए प्रकार की चीज़ें जोड़ दी गई हैं और इस वैकेंसी का आप लंबे समय से इंतजार तो कर ही रहे थे। स्वागत है आपका सभी का इस वीडियो में। मेरा नाम है डॉक्टर गौरव अग्रवाल, मैं हूं academic head Major Kalshi classes और मैं आपको बताने जा रहा हूं आज की इस वीडियो में आर्मी क्लर्क का complete सिलेबस। मैं आपको बताऊंगा उसमें आने वाली जीके के बारे में, जनरल साइंस के बारे में, इंग्लिश के बारे में, कंप्यूटर के बारे में और गणित के बारे में। मैं बात कर रहा हूं अग्निवीर आर्मी 2024 की भर्ती की। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, ये है ऑफिशियल वेबसाइट से कि ऑनलाइन कॉमन एंट्रेंस एग्जाम जो सीई होना है, इसके लिए जो रजिस्ट्रेशन कैटेगरीज हैं, इसके लिए जो रजिस्ट्रेशन है वो सभी कैटेगरीज में वर्तमान में ओपन है। अग्निवीर क्लर्क की कैटेगरी के लिए एक ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट भी इंट्रोड्यूस किया जा रहा है पहली बार। तो विशेष बात यही है कि क्लर्क की इस वैकेंसी को फुलफिल करने के लिए आपके पास टाइपिंग की स्किल भी होनी चाहिए। ये information join Indian army dot N I C dot in मतलब ऑफिशियल वेबसाइट पर प्रॉपरली अवेलेबल है। तो आर्मी अग्निवीर की नई वैकेंसी जो 2024 और 2025 के लिए आ रही है, इसमें क्या है कि जो टाइपिंग टेस्ट है वो अग्निवीर क्लर्क के लिए या एसकेटी कैडर के लिए ये लागू कर दिया जा रहा है रिक्रूटिंग ईयर 2024-25। भाई 2024 चल ही रहा है, अब जो वैकेंसीज आ रही हैं उनके लिए ये टाइपिंग का टेस्ट लागू कर दिया जा रहा है आपके ऑनलाइन सीई के अलावा। मतलब जो टेस्ट अब से पहले होता आया था वो तो होगा ही होगा, उसके अतिरिक्त इन एडिशन टू that ये टाइपिंग का टेस्ट होगा। इसलिए सारे कैंडिडेट को यह मशवरा दिया जाता है कि वो नेसेसरी प्रैक्टिस करते रहें prior to the commencement of test. ये टेस्ट लागू होने से पहले वो नेसेसरी प्रैक्टिस निश्चित रूप से करें। अब ये जो ऑनलाइन कंप्यूटर पर आधारित टेस्ट है, इसको कंडक्ट किया जाना है उन सारे कैंडिडेट के लिए जो आर्मी क्लर्क की पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे। जो सिलेक्शन प्रोसेस है Indian Army Clerk का, उसमें दो स्टेज होनी है। एक स्टेज में रिटन एग्जाम हो जाएगा, दूसरे टेस्ट में, दूसरे टेस्ट में कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हो जाएगा, मतलब टाइपिंग का टेस्ट हो जाएगा। अब आर्मी क्लर्क का जो सिलेबस है इसको डिसाइड किया जाता है Indian army के रिक्रूटमेंट बोर्ड के द्वारा। इसके जो सब्जेक्ट होते हैं वो दो पार्ट्स में डिवाइड है, पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट वन में आपके पास मैथमेटिक्स है, जनरल नॉलेज है, जनरल साइंस है और कंप्यूटर साइंस है, जबकि दूसरे पार्ट में इकलौता सब्जेक्ट है आपके पास इंग्लिश। मतलब 50% वजूद अकेली इंग्लिश का है। इंग्लिश को मजबूत करेंगे तो आर्मी क्लर्क निश्चित रूप से आप निकालेंगे। अगर हम मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन और क्वेश्चंस की मात्रा को देखें तो पार्ट वन में जीके के पांच सवाल, चार नंबर का एक सवाल, बीस नंबर के सवाल। जनरल साइंस के भी पांच सवाल, चार नंबर का एक सवाल, बीस नंबर के सवाल।
एलिमेंट्री मैथमेटिक्स मतलब अर्थमेटिक वाला पोर्शन, उसके 10 सवाल 40 नंबर के, 4 नंबर का अगेन एक सवाल। कंप्यूटर साइंस के 5 क्वेश्चन 20 नंबर के हो गए। मतलब पार्ट वन में जो नंबर ऑफ क्वेश्चन हुआ ये आपका हो गया 5 और 5 10 और 10 20, 20 और 5 25, 25 सवाल 100 नंबर, 20 20 40, 40 40 80, 80 20 100। इसी के समानांतर आप देखिए पार्ट टू में केवल इंग्लिश है, उसके 25 ही क्वेश्चन हैं और 100 मार्क्स उसके हैं। 200 मार्क्स का एग्जाम होना है। इस 200 नंबर के मार्क्स में आपका पार्ट वन जिसमें आपका जनरल साइंस भी है, जीके भी है, अर्थमेटिक के भी पोर्शन है और कंप्यूटर के सवाल हैं, सब मिलाकर 100 नंबर का मैटर। उसके बाद इंग्लिश, सब मिलाकर 100 नंबर का मैटर। ये हो गया 200 नंबर का आपका रिटन एग्जाम। इस रिटन एग्जाम की गारंटी के साथ सफलता पाने के लिए, मतलब अपनी तैयारी से उत्पन्न हुई सिलेक्शन की संभावनाओं को गारंटी में बदलने के लिए आपको जुड़ना है Major Kalshi Classes से, जहां आर्मी भर्ती 2024 के लिए डेडिकेटेड बैच आपको देखने को मिलेंगे। आपकी रिटन की ट्रेनिंग होगी, रिटन के साथ साथ समानांतर में आपके फिजिकल फिटनेस के सेशंस भी चलते रहेंगे। एवरी मॉर्निंग में आपको ग्राउंड पर रिपोर्ट करनी होगी। स्टडी मटेरियल आपको इंस्टीट्यूट की सहायता से ही मिलेगा, कोई बात ही नहीं है। आपकी फीस का ही वो पार्ट होता है हमेशा। मेडिकल कैंप आपकी फीस का पार्ट होता है। स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस आपको उपलब्ध करवाई जाती हैं। डाउट काउंटर की सुविधा आपके पास होती है, जहां पर आप अपनी क्लास टाइम के अलावा पूरे टाइम में कभी भी अपने डाउट्स डिस्कस कर सकते हैं। तो यहाँ कोचिंग से जुड़ने के लिए आपको कॉल करना है nine six nine six double three double zero double three. और चूंकि अब टाइपिंग भी इसका एक नेसेसरी पार्ट बन चुका है, तो इंस्टीट्यूट में आपको टाइपिंग की क्लासेस अलग से प्रोवाइड करी जाएंगी आपकी थियरी की क्लासेस के अलावा। तो बच्चों ये बात हुई आर्मी भर्ती के बारे में। अब ये जो आर्मी क्लर्क का एग्जाम का पैटर्न है 2024, इसको एक बार डिस्कस कर लें। आपका जो पेपर है टोटल 200 नंबर का होगा। इस पेपर की जो ड्यूरेशन, जो समय आपको मिलेगा वो नेट आपको एक घंटा मिलेगा। जो पेपर है ये दो पार्ट्स में डिवाइड होगा, जैसा कि डिस्कस हुआ, पार्ट वन और पार्ट टू होगा। ईच पार्ट 100 नंबर का होगा और ईच पार्ट में 25 क्वेश्चन होंगे। बस पार्ट वन में टोटल चार विषय होंगे और पार्ट टू में केवल एक विषय होगा। तो नेगेटिव मार्किंग 25% की होगी, आपकी एक नंबर की नेगेटिव मार्किंग होगी। यदि आपने कोई सवाल गलत किया तो पनिशमेंट के तौर पे आपको एक नंबर कटेगा और एक नंबर आपके टोटल आंसर में से कट जाएगा। उसके बाद कोई भी मार्क नहीं काटा जाएगा अगर आप किसी सवाल को छोड़ देते हैं। तो मतलब यदि किसी भी क्वेश्चन को लेकर डाउट में हो तो फिर वहां पर निश्चित रूप से आपको स्किप करके आगे बढ़ना है। इसके बाद अगर हम सिलेबस की बात करते हैं तो सबसे पहले जीके का सिलेबस। जीके के सिलेबस में पूरी की पूरी हिस्ट्री, जिसके दोनों तीनों सेक्शन आपको पढ़ने होंगे, कल्चर संस्कृति के बारे में सारी बातें, भूगोल, भारत के भूगोल के बारे में बातें, शॉर्ट फॉर्म्स, एब्रीविएशंस, कई सारे पदों की, कई सारे प्रोसेस की। स्पोर्ट्स मतलब खेल खिलाड़ियों से संबंधित करंट के प्रश्न, अवार्ड्स और प्राइजेस की जो हाल फिलहाल में जो बड़े पुरस्कार दिए गए हैं वो किसको दिए गए हैं, किस क्या नाम है, टर्मिनोलॉजीज की क्या चीज़ कहाँ यूज़ करी जाती है, इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के विषय में बुनियादी जानकारियाँ, कॉन्टिनेंट्स मतलब सारे महाद्वीप और सब कॉन्टिनेंट उपमहाद्वीप, सारी इन्वेंशन और डिस्कवरी आपको पता होनी चाहिए, भारत के संविधान से जुड़ी बुनियादी जानकारी आपको होनी चाहिए। इस स्क्रीन का स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। तो ये सारे सोलह के सोलह पॉइंट आपके रेडी होने चाहिए जीके के दृष्टिकोण से। जीके के बाद अन्य विषयों की तरफ हम चलते हैं तो मैथमेटिक्स है आपका, जिसमें आप देखेंगे कि नाइन्थ टेंथ का ही पोर्शन आपसे पूछा जाना है। बेसिक अलजेब्रा है, फंडामेंटल अर्थमेटिक ऑपरेशन है, natural number, integer functions, rational irrational number, decimal fraction, HCF, LCM, square root, ratio and proportion. इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मैथ्स का डेड प्रॉपर सिलेबस आपके पास मौजूद होना चाहिए। इसके बाद इस सिलेबस को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ने के लिए और सीधे उन किताबों से पढ़ने के लिए जहां से आपका पेपर बनता है, आपको जुड़ना है फिर से वापस मेजर कलशी के हेल्पलाइन नंबर पे, जहां पर आप उन पुस्तकों को हिंदी माध्यम, इंग्लिश माध्यम में अलग-अलग पाएंगे जो पुस्तकें आपका पेपर बनाने के लिए यूज़ होती हैं। तो इन पुस्तकों पर अगर आप तयशुदा तरीके से इनमें मौजूद, इनमें दिए गए सारे कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करके इन सवालों को अच्छे तरीके से लगाएंगे तो ये मेरा दावा है और वादा है कि पेपर में, रिटन परीक्षा में आपका स्कोर कट ऑफ से ऊपर ही जाएगा। साइंस में मोटे-मोटे तीनों पोर्शन होते हैं, physics, chemistry, biology, tenth class का लेवल होता है। इंग्लिश में कॉम्प्रिहेंशन मतलब reading comprehension, parts of speech जिसमें आपका article, noun, pronoun, adjective, preposition, conjunction, modals वगैरह आ जाएंगे। टेंसेस, सेंटेंस की पूरी स्ट्रक्चर, सारे types of sentences, total verb मतलब इंग्लिश में मोटे तौर पर पार्ट्स ऑफ स्पीच और सेंटेंस की स्ट्रक्चर के अलावा रीडिंग पोर्शन आपका क्लियर होना चाहिए। कंप्यूटर में कंप्यूटर सिस्टम के बारे में कुछ बुनियादी जानकारियां, मेमोरी का कॉन्सेप्ट, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस के बारे में जानकारी, basic concept of an operating system, MS Word, MS PowerPoint मतलब पूरा एमएस ऑफिस आपको पता होना चाहिए, कंप्यूटर सिस्टम, एमएस विंडो और इंट्रोडक्शन ऑफ विंडोज, विंडोज के विषय में बुनियादी जानकारी। यदि किसी वजह से आप ऑफलाइन कोचिंग नहीं कर पा नहीं कर पा रहे हैं तो आप निश्चिंत होकर जुड़ जाइए हमारे साथ ऑनलाइन पाठ्यक्रम से। ऑनलाइन पाठ्यक्रम से जुड़ने के लिए आपको गूगल प्ले स्टोर से MKC learning app download करना है। जैसे ही आप ये पेपर डाउनलोड करेंगे ऐसे ही आपको सिलेबस और कई सारे मॉडल पेपर निःशुल्क अवेलेबल हो जाएंगे। और इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद प्रॉपर कोर्स को परचेज करने के लिए आपको कॉल करना है nine six nine six double three double zero double three. तो Major Kalshi Classes एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो लर्निंग ऐप के माध्यम से, ऑफलाइन क्लासेस के माध्यम से, किताबों के माध्यम से और यहाँ तक कि complete निःशुल्क चढ़ने वाले यूट्यूब प्लेटफॉर्म के माध्यम से आपको आपकी तैयारी कराने के लिए प्रतिबद्ध है, कटिबद्ध है।
देर किस बात की, हमारा सपना है कि आप वर्दी पहने, आपका भी सपना है आप वर्दी पहने। हमारे और अपने सपनों को मिलाते हैं और आपके फाइनली वर्दी पहनने के सपने को साकार करते हैं। जुड़िए Major Kalshi Classes से, किसी भी तरीके से जुड़ें, आपकी सफलता निश्चित होगी। जय हिंद।